नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आपका स्वागत, अभिनंदन मेरे इस कार्यक्रम खेल ग्रहों का में। हम बात कर रहे हैं September- 2019 के मासिक राशिफल की और अब बात कर रहे हैं Vrashchik राशि की। Vrashchik राशि का अर्थ है जहां चंद्रमा नीच राशि का हो जाता है उसको Vrashchik राशि कहा जाता है। और Vrashchik राशि के व्यक्तियों के पास में दिमाग, ऑब्जर्वेशन, कोई चीज़ को ग्रहण करने की शक्ति अर्थात क्विक रिएक्शन, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी उनके पास में होती है। अर्थात तेज़ दिमाग, ऑब्जर्वेशन, ग्रास्पिंग सब ज़बरदस्त है। सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ की कमी होती है, वह है पेशेंस, धैर्य उनमें नहीं होता है। Vrashchik राशि वालों व्यक्तियों को इस समय शनि की साढ़े साती का अंतिम चरण चल रहा है, अर्थात लास्ट चरण चल रहा है। और लास्ट चरण में लास्ट के 200 दिन अर्थात अंतिम 200 दिन सबसे ज़्यादा तकलीफ वाले होते हैं। सबसे ज़्यादा उनको चाहे समस्याएं की बात करें, प्रॉब्लम्स की बात करें या नेगेटिविटी की बात करें, यह वह समय है जहां आपको सबसे ज़्यादा अपना ध्यान रखना है, सबसे ज़्यादा नेगेटिविटी से बचना है, क्योंकि ऐसे ही समय आपके विरुद्ध षड्यंत्र होंगे, ऐसे ही समय आपके खिलाफ आवाज़ें उठेंगी और आपको सबसे ज़्यादा शांति, सबसे ज़्यादा धैर्य उसी समय आवश्यकता पड़ेगी। 24 जनवरी 2020 को आपको शनि की साढ़े साती समाप्त हो जाएगी, तो वहाँ तक आपने ध्यान रखना है, अपने आप को कंट्रोल करना है, क्योंकि शनि के साढ़े साती का मतलब आपका एग्ज़ाम होना है। तो ये एग्ज़ाम आपका हो रहा है, कौन अपना है कौन पराया है ये आपको पता चल चुका है। आप में कितनी पेशेंस है, कितना स्ट्रेंथ है, कितना पावर है, आप कितना झेल सकते हैं, ये सब कुछ आपकी परीक्षा हो चुकी है। और जिस, जिसको शाइनिंग बोलते हैं, जिसको रब करना बोलते हैं, कोई भी चीज़ को जब आप रॉ प्रोडक्ट से फिनिश प्रोडक्ट तक लाते हैं तो उसकी पॉलिशिंग होती है, उसकी रबिंग होती है। आपके साथ में भी वही हुआ है। तो 24 जनवरी 2020 से 17 जनवरी 2023 तक ये 3 साल आपकी लाइफ के सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल टाइम पीरियड आने वाला है। इसलिए कमर कस लीजिए और इस समय को बहुत शांति से निकाल दीजिए, क्योंकि ऐसे समय में अपने ही दुश्मन बन जाते हैं। जिन पर आप विश्वास करेंगे वहीं से आप धोखा खा सकते हैं। शनि की साढ़े साती का बहुत सेट रिजल्ट है और व्यक्ति को बहुत मैच्योर्ड करने का काम शनि की साढ़े साती करती है। इसलिए यह वक्त आपके जीवन में आना ही चाहिए। हर किसी के व्यक्ति, हर किसी व्यक्ति के जीवन में आता है और आना ही चाहिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। तो माह के आरंभ में बृहस्पति लग्न में है, सेकंड हाउस में शनि और केतु है, आठवें घर में एट्थ हाउस में राहु है, टेंथ हाउस में शुक्र, बुध, मंगल और सूर्य है। तो ऐसी स्थिति में अर्थात इस माह में आपके साथ में क्या घटित होने वाला है, चाहे शनि की साढ़े साती है और चाहे आपकी राशि में बृहस्पति है, इतना अनुकूल नहीं है, फिर भी उनकी दृष्टियां बहुत अच्छी जगह पर है। फिर भी जो बृहस्पति की दृष्टि है आपकी कुंडली में फिफ्थ हाउस बुद्धि पर, ठीक सप्तम स्थान दाम्पत्य सुख पर, और जो नाइन्थ दृष्टि है वो भाग्य भाव पर है। और 11 अगस्त 2019 से बृहस्पति मार्गी हो चुके हैं, इसलिए इन सब स्थानों से आपको शुभ फल प्राप्त होंगे। जो कुछ भी काम रुका हुआ था वो भी आगे बढ़ेगा।
तो सबसे पहले बात करते हैं गेन एंड वेल्थ की। तो गेन का अधिपति आपकी राशि कुंडली में बुध है और वेल्थ का अधिपति बृहस्पति है। तो राशि का अधिपति जो बुध है वो तो 10 सितंबर 2019 को राशि से इलेवेंथ आने वाला है। जैसा कि आपको कई बार प्रोग्राम में बता चुका हूं कि राशि से इलेवेंथ ग्यारहवां घर गेन का है, लाभ का है। कोई भी ग्रह हो उसका जो लाभ है, जो उसका जो उसका गुण है, जो उसकी शुभत्व है, जो उसकी पॉजिटिविटी है, वो आपको जरूर मिलेगी। सांप के काटने से व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, लेकिन सांप का जहर भी औषधि बनाने में, दवाई बनाने में काम आता है। तो ये वो स्थान है जहां पर कोई भी नेगेटिव ग्रह भी हो, पापी ग्रह भी हो, क्रूर ग्रह भी हो, लेकिन यहां पर आकर के उसका शुभत्व प्राप्त होता है, अर्थात उसकी पॉजिटिवनेस आपको प्राप्त होती है। तो राशि से इलेवेंथ जो ही बुध आएगा, आपकी गेन में इंप्रूवमेंट आएगा, आपकी कम्युनिकेशन स्किल में इंप्रूवमेंट आएगा। आप जो काम करते हैं, मार्केटिंग वाले व्यक्ति हैं, ट्रेडिंग वाले व्यक्ति हैं, कागज़, कपड़ा, printing, telecom sector, dyeing, painting, जो भी लूम्स का काम करते हैं, उन सब लोगों को इस समय 10 सितंबर से बहुत ज़्यादा फायदेमंद स्थिति आएगी। तो गेन की स्थिति सितंबर माह में अच्छी है, उसमें घबराने की कहीं कोई आवश्यकता नहीं है। और ये जो बुध चेंज होगा ये 29 सितंबर तक वहीं तक रहेगा, अर्थात 10 सितंबर से लगा करके 29 सितंबर, 29 सितंबर तक वहीं रहने वाला है। तो ये लगभग पूरा माह, पूरा माह का मतलब लगभग 20 दिन 21 दिन आपको बहुत अच्छे मिलने वाले हैं। आपके पूरे माह का जो हिसाब किताब है ये 20 दिन बहुत पूरा कर देंगे, अच्छा कर देंगे। वेल्थ की स्थिति की बात करें तो राशि से फर्स्ट आया हुआ बृहस्पति आपकी बुद्धि को जागृत करता है, आपको धीर गंभीर बना देता है, आपको समझदार बना देता है और आपको व्यवहारिक बना देता है, अर्थात प्रैक्टिकल बना देता है। तो बृहस्पति 11 अगस्त 2019 से मार्गी हो चुके हैं। ऐसी स्थिति में क्या होगा? ऐसी स्थिति में आपकी बुद्धि जागृत हो जाएगी, अर्थात जो आपकी स्किल में प्रॉब्लम आ रही थी, कंफ्यूजन हो रहा था, अनस्टेबिलिटी आ रही थी, वेवरिंग थॉट आ रहे थे, सब कुछ दुविधाजनक लग रहा था, कोई न कोई स्थिति ऐसी थी, कश्मकश की स्थिति, दुविधा की स्थिति है कि निर्णय करें या नहीं करें, आगे पीछे होने वाली स्थिति, उससे आपका बचाव हो जाएगा, उससे राहत मिल जाएगी, उससे निकल पाएंगे। तो वेल्थ की स्थिति में शनि वहां पर विराजमान है, शनि की साढ़े साती चल रही है, उसके बावजूद भी शनि जिस भाव पर रहता है उस भाव का भला करता है, जहां देखता है वहां नुकसान करता है। शनि की सातवीं दृष्टि एट्थ हाउस पर है, आठवां घर अकस्मात नेगेटिविटी का है, अकस्मात प्रॉब्लम का है, एक्सीडेंट होते हैं आठवें घर से देखा जाता है। जो कुछ भी खराब है, जो कुछ भी घटनाएं घटती है वो एट्थ हाउस से देखी जाती है। शनि वहां पर देख करके उस भाव को जला रहा है, अर्थात नेगेटिविटी का नाश कर रहा है। लेकिन शनि की ग्यारहवें भाव पर भी दृष्टि है, और शनि की तीसरी दृष्टि कुंडली में सुख भाव पर है, इसलिए ये बोल सकते हैं कि शनि की साढ़े साती के इस अंतिम समय में जो सुख में आप प्रॉब्लम आ रही थी, तकलीफें आ रही थी, उससे आपको जरूर राहत मिलेगी। लेकिन अभी हम जो बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं सेकंड हाउस की, अर्थात संपत्ति की, वेल्थ की, संचित संपत्ति की। तो इनकम आपको भरपूर होगी, लेकिन शायद आप उसको कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे संपत्ति में, और संपत्ति बनाने में या वेल्थ क्रिएट करने में आप शायद सक्षम नहीं हो पाएंगे, या उसमें कोई न कोई समस्या आती रहेगी। सेकंड हाउस में केतु संपत्ति के लिए लालायित करता है, अर्थात केतु की वासना कभी पूरी नहीं हुई है। केतु हमेशा अधूरापन लिए हुए ही ग्रह है। जिस भाव में भी केतु होगा, आपकी जन्म कुंडली में देख लीजिए, आपकी जन्म कुंडली में केतु जहां भी होगा उस भाव के प्रति आप हमेशा वासनाग्रसित रहेंगे, लालसाग्रसित रहेंगे। अर्थात कुंडली के फिफ्थ हाउस में अगर केतु है तो जो स्टडी चाहते थे वो स्टडी नहीं होगी, स्टडी पूरी नहीं हुई, स्टडी अधूरी छूट गई, और जो आपने एजुकेशन ली वो आपके आपके व्यवहार में, आपके जीवन में काम नहीं आई। तो सेकंड हाउस में केतु आपको संपत्ति की ओर आकर्षित करेगा, आपको इन्वेस्टमेंट की ओर आकर्षित करेगा। ठीक, हो सकता है जमीन जायदाद से कोई लड़ाई झगड़े चल रहे हों, कोई विवाद चल रहा हो, उसमें कुछ बातें हो सकती है, बातें स्टार्ट हो सकती है, लेकिन बातें करना बंद नहीं करें। कोई भी लड़ाई झगड़ा कितना भी हो, एक चीज़ हमेशा रखें कि बातचीत चालू रखें, क्योंकि बातचीत से ही रास्ते निकलेंगे। जो ही आपने बातचीत बंद की, जो ही आपने वो जो कम्युनिकेशन था वो बंद कर दिया, तो फिर बातें दूसरों के कहने से बातें आगे बढ़ेंगी, अर्थात लोग आपके उस चुप्पी का मजाक उड़ाएंगे, साथ ही साथ आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में भी फंसा देंगे। इसलिए बातें हमेशा करें, क्यों उसी से क्लियर आप कर सकते हैं। कोई भी जो भी लोगों ने कुछ बोला है उसकी क्लेरिफिकेशन आप ही दे सकते हैं, क्योंकि आपसे संबंधित है। तो सेकंड हाउस वेल्थ का है, उसमें संतुष्टि नहीं मिल पाएगी। लेकिन यदि कोई एग्रीमेंट होना है, यदि कोई डील कर रहे हैं, यदि कोई कुछ खरीद रहे हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा सावधान, बहुत ज़्यादा क्लियर, बहुत ज़्यादा लीगल होकर ही आगे बढ़ें, क्योंकि ये सावधानी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। 24 जनवरी 2020 तक, जिस दिन शनि की साढ़े खत्म हो जाएगी, आप जो भी करेंगे वो आपके फेवर में होगा। अब बात कर रहे हैं सुख की, परिवार का सुख की, भूमि भवन वाहन का सुख वहीं से देखा जाता है, फोर्थ हाउस से देखा जाता है, माता का सुख वहीं से देखा जाता है। जो भी आपकी पर्सनल लाइफ का सुख है, सुख का मतलब यही है कि जब आप घर में आते हैं, अपने बच्चों का, अपने माता पिता का, अपने भाई बहनों का, वो सब की जो आपके साथ में संगति है, आपका व्यवहार है, आपका रिश्ता है, वो आपको सुख प्रदान करता है, अपनत्व मिलता है, प्रेम मिलता है, आपको आपको स्नेह मिलता है। वो सब स्थान आपकी राशि कुंडली में, जन्म कुंडली में फोर्थ हाउस है। तो फोर्थ हाउस की स्थिति यह है कि जो शनि है फोर्थ हाउस का लॉर्ड है, अपने से इलेवेंथ हाउस में बैठा हुआ है और उसकी वापस दृष्टि है।
तो साथ ही साथ जो दृष्टि है, मंगल की भी दृष्टि है, तो 24 सितंबर 2019 को मंगल अपनी राशि से आगे बढ़ जाएगा, राशि से इलेवेंथ आ जाएगा। ऐसी स्थिति में वो फोर्थ हाउस को देखेगा, अर्थात उसकी आठवीं दृष्टि फोर्थ हाउस पर भी रहेगी। तो ऐसी स्थिति में जो मंगल की दृष्टि है या अभी शनि की दृष्टि है, शनि की दृष्टि पॉजिटिव है, उसके बावजूद भी मैं आपको ये कहूँगा कि जो शनि खुद अभी पीड़ित है, शनि की साढ़े साती का मतलब यही है कि वो आपकी परीक्षा ले रहा है, आप में कितना धैर्य है इसकी जानकारी आपको हो रही है। तो ऐसे समय में जो कुछ भी आपके आप परिवार वाले हैं वो भी आप पर आक्षेप लगाएंगे, आपको घेरने की कोशिश करेंगे, आपको टारगेट बना देंगे और व्यर्थ के वाद विवाद खड़े हो सकते हैं। इसलिए शनि की साढ़े साती के काल में जो भी घर परिवार है, जितना आप चुप रहेंगे, जितना आप शांत रहेंगे, उतना आपके लिए अच्छा है। जरूरत है वहाँ पर बोलिए, जरूरत है वहाँ पर विरोध दर्ज कीजिए, लेकिन व्यर्थ में आवेश में आकर के, क्रोध में आकर के अपने संबंधों को खराब मत कीजिए। यह जो घर परिवार का सुख है या भूमि भवन वाहन का सुख है, इस समय काल में आपने बहुत सावधानी रखनी है। 18 सितंबर से जरूर कुछ राहत मिल जाएगी शनि के मार्गी होने से, लेकिन ये समस्या जो शनि की साढ़े साती की वजह से है वो 24 जनवरी 2020 तक आपको देखनी पड़ेगी। अब बात करते हैं फिफ्थ हाउस की शिक्षा की। शिक्षा का अधिपति बृहस्पति है और बृहस्पति की सीधी दृष्टि अर्थात बृहस्पति के पांचवी दृष्टि, फिफ्थ दृष्टि आपकी राशि कुंडली के फिफ्थ हाउस पर है, शिक्षा स्थान पर है, संतान भाव पर है। जो भी जातक अब संतान प्लान कर रहे थे, अर्थात बच्चों के बारे में सोच रहे थे, अपने परिवार को आगे बढ़ाने के बारे में सोच रहे थे, ये समय उनके लिए सही है, ये समय उनके लिए शुभ है। संतान धारण करने, संतान संतान के लिए अर्थात गर्भ धारण करने के लिए जो महिलाएं हैं उनके लिए ये समय शुभ है। जब तक बृहस्पति यहाँ देख रहे हैं, जब तक कंसीवमेंट के चांसेस आपके बहुत अच्छे हैं। आपको यदि सोच रहे हैं परिवार बढ़ाने के बारे में तो इस समय का फ़ायदा उठाना चाहिए। जो भी जातक स्टूडेंट्स हैं उनको, फाइनेंस वाले विद्यार्थियों को, कॉमर्स के स्टूडेंट को इस समय ज़रूर बहुत अच्छा राहत भी मिलेगी और उनकी स्ट्रेंथ, स्किल में, उनकी काबिलियत में, उनके हुनर में भी इम्प्रूवमेंट आएगा। यह टाइम पीरियड शिक्षा के लिए आपके लिए बहुत अच्छा है, संतान सुख के लिए भी आपके लिए यह समय बहुत अच्छा है। और जिनकी संतान ही ठीक एक एज में है, अर्थात उनकी शादी करनी है, यदि ऐसा कुछ है तो आप उनकी शादी के लिए जो भी प्लानिंग करेंगे, जो भी लड़की देखेंगे, लड़का देखेंगे, वो भी इस समय आपके लिए सही समय है। यह भी मामला या यह भी कार्य आपका सफल हो सकता है। वो सही जो सही जो जीवन साथी चुनने की प्रक्रिया है उसमें आप आगे बढ़ सकते हैं, सफल हो सकते हैं। यह समय उसके लिए भी उचित है। अतः संतान से संबंधित आपको प्रसन्नता भी मिलेगी, उनसे अच्छे समाचार भी मिलेंगे। और जिन संतान की शादी हो चुकी है और आप सोच रहे हैं पोते के बारे में, नाती के बारे में, तो यह समय आपको सूचना मिल सकती है।
यह समय उनके लिए शुभ है। अतः संतान की संतान के बारे में बात करें तब भी समय शुभ है, और आपकी संतान के बारे में बात करें तब भी समय शुभ है, और यदि आप एजुकेशन कर रहे हैं तो भी आपके लिए समय अच्छा है। और आगे जब मंगल आगे बढ़ जाएगा उस समय और अच्छी सिचुएशन आ सकती है, क्योंकि राशि से इलेवेंथ मंगल अतः राशि का अधिपति, लग्न का अधिपति मंगल राशि से इलेवेंथ में जाएगा, वो और अच्छा और कॉन्फिडेंट आपको बना सकता है। अब बात करते हैं स्वास्थ्य की, हेल्थ की, शत्रुओं की, एनिमीज़ की। तो सिक्स हाउस का लॉर्ड मंगल है। जो मंगल अभी सिक्स हाउस से या लग्न का अधिपति होने से एक त्रिकोण का अधिपति केंद्र में है, इस चीज़ को बलवान बोल सकते हैं, इस चीज़ को अच्छा बोल सकते हैं, शुभ बोल सकते हैं। और यों भी मंगल यदि टेंथ हाउस में हो, सूर्य टेंथ हाउस में हो, आपकी जन्म कुंडली में मंगल और सूर्य कोई भी एक टेंथ हाउस में है, उस सिचुएशन को कुल दीपक योग बोला जाता है। यह स्ट्रेंथ आपके कैरियर के लिए, आपकी आप लाइफ के लिए, आपके कर्म के लिए बहुत बलवान है। तो जो सिक्स हाउस की स्थिति है, यहाँ पर मंगल की स्थिति वो ज्यों ही या 24 सितंबर को आगे बढ़ जाता है, मंगल कन्या राशि का चला जाता है, वहाँ से और स्थिति बलवान हो जाएगी। अतः रोग यदि कोई भी है, क्योंकि मंगल जो रोग देता है वो कोई न कोई चोट से, दुर्घटना से या जलने से जो कुछ भी समस्याएं होती है वो मंगल के कारण होती है। और मंगल एसिडिटी का मालिक भी है, अर्थात जिसको अब अग्नि बोलते हैं कि आपका पेट जलता रहे एसिडिटी की वजह से, वो मंगल का कारण है। इसलिए जिन लोगों को ये तकलीफ़ है वो लोग ज़रूर मंगल का उपाय करके राहत प्राप्त कर सकते हैं। और जो एनिमीज़ हैं, क्योंकि इस समय शनि की साढ़े साती का अंतिम चरण चल रहा है, तो दुश्मनों की तो आपके आसपास भरमार है, वो आपको निरंतर हार्म करने का प्रयास करेंगे। लेकिन आपकी जो जन्म कुंडली की स्थिति, राशि कुंडली की स्थिति ऐसी है कि वो आखिरकार हार ही माननी पड़ेगी, वो आपसे जीत नहीं पाएंगे, अर्थात आपको डाउन नहीं कर पाएंगे। आप अपनी हिम्मत, आप अपना कॉन्फिडेंस बरकरार रखिए, तो आपको ऐसी समस्या नहीं आने वाली है। अर्थात हेल्थ और दुश्मन आपका कुछ भी बिगाड़ नहीं पाएंगे। जहाँ भी हेल्थ की प्रॉब्लम हो छोटी मोटी, डॉक्टर से सलाह अवश्य लें, खुद डॉक्टर बनने का प्रयास नहीं करें, क्योंकि ज़्यादातर लोग यही करते हैं। जो ही कोई प्रॉब्लम होती है, जिसको भी पूछेंगे वो आपको दवाई बताएगा। इसलिए हर व्यक्ति डॉक्टर है और डॉक्टर बनने का प्रयास नहीं करें। जो लोग इसमें एक्सपर्ट है उन लोगों से मिले, क्योंकि जान है तो जहान है, और आपका जीवन बहुत मूल्यवान है, आपके लिए भी, आपकी पत्नी के लिए, आपके बच्चों के लिए और आपके माँ बाप के लिए। तो अपनी रक्षा करना, अपने आप का केयर करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब बात करें दाम्पत्य सुख की, तो यहाँ पर सेवंथ हाउस का लॉर्ड, राशि से सेवंथ हाउस का लॉर्ड शुक्र है, और शुक्र इस समय जिस स्थिति में है वो शत्रु राशि में है, वह अस्त अवस्था में है, फिर भी बृहस्पति की सीधी दृष्टि है, इसलिए ये बोला जा सकता है कि गृह सुख में ज़्यादा कुछ भी अहित, ज़्यादा कुछ भी खराब होने की स्थिति नहीं है, क्योंकि बृहस्पति नियंत्रण करता रहेगा।
कोई भी व्यक्ति कितने भी कूद फांद कर ले उसके बावजूद भी अहित नहीं होने वाला है, कुछ भी नुकसान नहीं होने वाला है, क्योंकि जो सर्वश्रेष्ठ ग्रह है, जिसको आप धीर गंभीरता बोलते हैं, जिसको आप न्याय, जिसको आप धर्म कर्म का अधिपति बोलते हैं, वह बृहस्पति है और बृहस्पति शुक्र का शत्रु है, उसके बावजूद भी उसको नियंत्रित कर रहा है, उसको कंट्रोल कर रहा है। और शुक्र आने वाली 9 सितंबर को अपने से अर्थात अपने से सेकंड अर्थात आपकी राशि कुंडली में इलेवंथ हाउस में चले जाएंगे, चाहे नीच राशि के हो जाएंगे, फिर भी यह स्थिति आपके लिए बेटर रहेगी, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड भी है, ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड गेन स्थान में चला गया है, साथ में सेवन्थ हाउस का लॉर्ड शुक्र है, वो आपकी राशि कुंडली से इलेवंथ हाउस में है, तो अल्टीमेटली ये नेगेटिविटी को कंट्रोल ही करेंगे। ठीक, जो कुछ भी अधिक यदि स्थिति विपरीत भी होती है तब भी वो टेम्परेरी ही होगी, क्योंकि शुक्र भी बहुत समय तक यहाँ पर नहीं रह पाएंगे। जब जब न, जब 9 सितंबर को चेंज करेंगे, वहाँ से 3 अक्टूबर तक ही यहीं पर रहेंगे, उसके बाद में वो भी अपनी खुद की स्व राशि में चले जाएंगे। तो ये टेम्परेरी सिचुएशन है, इसलिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो लोग अटैचमेंट में हैं, प्रेम संबंधों में हैं, उन लोगों को ज़रूर मैं कहूँगा कि इस समय सावधान रहें, जहाँ तक हो इस समय को निकाल दें। उसके बावजूद उसके बाद में ही अपने माता-पिता से या जो भी आपके घर में बड़े हैं, जो आपकी शादी का फैसला कर सकते हैं, आपके रिलेशन का फैसला कर सकते हैं, उनसे मिलवाएं, क्योंकि अभी समय अनुकूल नहीं है इन संबंधों को फाइनल स्टेज पे ले जाने का। अब बात करेंगे आपकी राशि कुंडली से कैरियर की। तो कैरियर का अधिपति सूर्य है और सूर्य स्वराशि का है, अतः टेंथ हाउस की स्थिति जो है, सूर्य और मंगल दोनों मैनेजमेंट के कारक हैं। तो जो भी पर्सन मैनेजमेंट का काम करते हैं, कंसल्टेंसी का काम करते हैं, या उनका खुद का बिजनेस ऐसा है कि वो लोगों को सलाह देने का काम करते हैं, उनके काम मैनेज करने का काम करते हैं, ये मैनेजमेंट एजेंसीज या जो सर्वे करती है वो एजेंसीज, उनका टाइम पीरियड अच्छा है। उनको जो भी एफर्ट करेंगे, वो जो भी योजनाएं बनाएंगे, प्लानिंग करेंगे, वो ज़रूर बेटर वे में जाएगी, वो ज़रूर सक्सेस देगी, वो उनको नेम फेम देगी, यश देगी। ठीक, सबसे पहले बुध बदल जाएगा 10 सितंबर को, उसके पहले शुक्र बदल जाएगा 9 सितंबर को, तो राशि से इलेवेंथ हाउस में ये सारे ग्रह इस सितंबर माह में चले जाएंगे, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर स्थिति हो जाएगी। तो सूर्य राशि से इलेवेंथ जाने का मतलब है कर्म का सुख अर्थात लाभ में वृद्धि। बुध जो ही आगे चले जाएंगे, उच्च राशि में चले जाएंगे, तो बुध आपकी कुंडली में गेन के अधिपति ही हैं और वहां जाकर के गेन में वृद्धि करेंगे। यदि शुक्र आगे चले जाएंगे, नीचे राशि में चले जाएंगे, लेकिन राशि से इलेवेंथ होने से वो बहुत ही ज़्यादा बलशाली हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा इंप्रूव देंगे। और मंगल राशि से इलेवेंथ होते ही लग्न का अधिपति, राशि लग्न का अधिपति ही राशि से इलेवेंथ होगा, तो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल स्थिति में लाएगा। जो नौकरी पेशा हैं उन लोगों को यह समय थोड़ा सा सावधानी से गुजारना है कि आपका अति उत्साह, आपका ओवर कॉन्फिडेंट आपको प्रॉब्लम में ला सकता है।
इसलिए घोड़े के आगे और अफसर के पीछे चलने वाली यदि आप आदत अपनाएंगे तो सुखी रहेंगे, क्योंकि आपने जो आर्ग्यूमेंट किया, आप जो भी अपनी स्ट्रेंथ बताने का जब प्रयास करेंगे, आप अपनी युक्ति बताने का प्रयास करेंगे, अपना दिमाग या अपना बल बताने का प्रयास करेंगे, वो आपके लिए अहितपूर्ण हो जाएगा। इसलिए ऐसे समय में जो आपके सहयोगी हैं वो भी आपसे जलेंगे और जो आपके अधिकारी हैं वो भी आपको सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। इसलिए इस समय आपने थोड़ा सावधान होकर के ही अपना जो नौकरी है वो करनी है, जो जॉब है वो करना है। आइए अब बात करते हैं ट्रैवलिंग की। राशि से ट्वेल्थ हाउस ट्रैवलिंग के लिए जाना जाता है, तो ऐसी स्थिति में ट्रैवलिंग का स्वामी है वो शुक्र है। तो शुक्र जिस स्थिति में है अभी वो भी शत्रु राशि में है। आगे जब चले जाएंगे तब नीच राशि में आ जाएंगे और शुक्र आपकी राशि कुंडली अर्थात आपकी राशि से दोनों शत्रुता के भाव वाले हैं, अर्थात सेवन्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस आपस में जब भी आप जोड़ेंगे तो ये नेगेटिविटी ही दिखलाएगा। इसलिए जो भी यात्राएं आप करें बहुत सावधानी के साथ में करें और यदि यात्राएं करते समय शुक्र का यदि कुछ भी उपयोगी वस्तु साथ में ले जाए, शुक्र यंत्र आप साथ में रख सकते हैं, या यदि हो सके तो आपने मूंगा पहनना चाहिए, मूंगा पहन करके रखना चाहिए। शुक्र के जो भी उपाय हैं वो आप निरंतर करते रहें तो ही यात्रा का शुभ परिणाम प्राप्त कर पाएंगे, अन्यथा यात्रा में कोई न कोई तकलीफ, कोई न कोई संकट आपकी राह देख रहा है। ठीक, छोटी-छोटी जो यात्राएं हैं वो, वो यदि कर सकते हैं तो उस पर ध्यान दे करके वो कर सकते हैं, क्योंकि जिनका काम ही यात्राएं करना है वो तो कोई भी संबंध में यात्रा रोक नहीं सकते। मैं कंटिन्यू इधर से इधर घूमता फिरता हूँ। घूमना फिरना का मतलब मेरा काम ही यही है, मेरा प्रोफेशन ही यही है कि मुझे एक माह में 20 दिन इधर से इधर भागना फिरना ही है, चाहे वो ट्रेन हो, ठीक, चाहे वो बाई कार हो, चाहे वो बाई फ्लाइट हो। तो मैं अपनी यात्राओं को कुछ भी करके कंट्रोल नहीं कर सकता, अर्थात उनको रोक नहीं सकता। तो ऐसी स्थिति में मुझे ध्यान रख करके, मुझे योजना बना के, प्लानिंग करके, अपने ग्रहों की स्थिति देख करके ही ट्रैवलिंग करनी पड़ेगी, वो ध्यान देना पड़ेगा। अब बात करते हैं उपायों की। लेकिन उपाय से पहले मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि यदि पूर्व दिशा की ओर यात्रा होनी है तो आपकी वो यात्रा सक्सेसफुल होगी, चाहे ईस्टर्न कंट्रीज़ की हो या अपने जन्म स्थान से जहाँ आप रह रहे हैं अभी वहाँ से पूर्व दिशा की हो तो ज़रूर सक्सेसफुल होगी। अब उपायों की बारी है तो उपायों में आपका राशि का अधिपति मंगल है, जो कि इस स्थिति में भी अच्छा है। राशि से टेंथ मंगल भी अच्छा है और इलेवेंथ और ज़्यादा बेटर हो जाएगा। फिर भी शनि की साढ़े साती से संबंधित, शनि से संबंधित जो भी उपाय है वो आप नियमित करेंगे। हर शनिवार को शनि की वस्तुओं का दान, यदि हो सके तो रोजाना दस रचित शनि स्तोत्र का पाठ, जहाँ तक हो सके ब्लैक कलर के कपड़े नहीं पहने। साथ साथ में जो अपनी राशि के उपाय हैं वो आपने करने हैं, अर्थात आप मंगल यंत्र उसके साथ मूंगा लगा करके वो लॉकेट हमेशा पहन करके रखें। विचित्र वीर हनुमान कवच बना करके आप धारण कर सकते हैं। आप अपनी राशि का भाग्यवती लॉकेट धारण कर सकते हैं जिसमें मोती, मूंगा, पुखराज, रत्न या उपरत्न हो, वो आप पहन सकते हैं।
अपनी राशि के संबंधित जो ग्रह हैं उनसे शुभ प्रभाव पाने के लिए मंगल पिरामिड जो होता है वो अपने बेड के साइड टेबल पे रख करके उसका फ़ायदा ले सकते हैं। पिरामिड से आपकी माइंड, बॉडी और सोल, इन तीन चीज़ों को टोन अप होने का मौका मिलेगा। एक प्रकार से थेरेपी है जो आपको एनर्जाइज करेगी, जो आपको स्ट्रेंथ करेगी, प्रैक्टिकल बनाएगी। आपको ये हमारा प्रोग्राम कैसा लगा ये बताना मत भूलें और साथ में अपना सजेशंस भी दें कि आपको किस क्षेत्र से संबंधित, किस विषय से संबंधित प्रोग्राम पसंद है या आप क्या सुनना चाहते हैं, क्या देखना चाहते हैं, क्या विश्लेषण चाहते हैं। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने बच्चों का और अपने घर के बुजुर्गों का बहुत ज़्यादा खास ख्याल रखें। नमस्कार।